तो हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग मॉडुलस इक्वेशन का नेक्स्ट वीडियो जो है प्रॉपर्टी फोर ऑनवर्ड्स शूट करेंगे, ठीक है। तो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में प्रॉपर्टी थ्री तक डिस्कस किया था, तो I hope ये समझ में आ गया होगा। तो जो बच्चे डायरेक्ट इसको देख रहे हैं तो उनको ये रिकमेंड किया जा रहा है आप लोग पहले इसका जस्ट पहले वाला वीडियो देखें तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलो प्रॉपर्टी फोर से स्टार्ट करते हैं। प्रॉपर्टी फोर क्या कह रहा है? If sum of several non negative terms equals to zero then each and every term must be equals to zero. मतलब अगर दो या दो से ज़्यादा नॉन नेगेटिव टर्म का सम अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब each and every term must be equals to zero. तो नॉन नेगेटिव का मतलब तो ऑलरेडी आपको पता है, ये नॉन नेगेटिव क्या होता है। नॉन नेगेटिव मतलब नेगेटिव नहीं होना चाहिए, या तो ग्रेटर देन ज़ीरो हो या इक्वल्स टू ज़ीरो हो। जितने भी greater than equals to zero वाले एक्सप्रेशन है उनका सम अगर इक्वल्स टू ज़ीरो है या less than equals to zero है तो तुम क्या करना सॉल्व करने के लिए each and individual expression must be equals to zero. तो नॉन नेगेटिव टर्म तुम्हें याद होगा, जैसे मॉड ऑफ एनीथिंग, कुछ भी, इन शॉर्ट कुछ भी, या इवन इंडेक्स ऑफ कुछ भी, या मान लो किसी भी ब्रैकेट पर हमने पावर इवन रेज कर दिया, ये सभी क्या होंगे, या तो ग्रेटर देन ज़ीरो होंगे या इक्वल्स टू ज़ीरो होंगे। तो अगर इन सब का sum less than equals to zero है या इक्वल्स टू ज़ीरो है तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे क्रैक करेंगे। तो क्लैरिटी के लिए हम एक दो एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो अब देखो एग्जाम्पल में क्या कह रहा है यहाँ पर, जैसे तुमसे कहा solve for x, solve for x, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया से x minus two x minus three raise to the power hundred plus tenth root of x minus two x minus three equals to zero, ठीक है। सेकेंड हमने लिया यहाँ पर से mod of x minus two x minus three x minus four plus Square root of x minus three x minus four x minus seven plus x minus three x minus four raise to the power two hundred less than और इक्वल्स टू ज़ीरो। देखो ये देखने में कितना डरावना इक्वेशन लग रहा है, बट इसको तुम ऐसे ओरली तुम उड़ा सकते हो, ठीक है। अब पहला देखो, जैसे ही दिखा पावर इवन और यहाँ पर इवन इंडेक्स में even root of f x equals to zero, तो सीधे तुम क्या करो यहाँ put this expression equals to zero, x minus two x minus three raise to the power hundred equals to zero, this implies x equals to two comma three. अब यहाँ पर आया tenth root of x minus two x minus three this equals to zero, ठीक है। इसको भी सॉल्व करने पर आया x equals to two comma three, ठीक है। तो देख लो इन दोनों में कॉमन वैल्यूज तुम्हारा फाइनल आंसर होगा, common values will be final answer, will be fine the final answer. अगर किसी ने पूछा कॉमन वैल्यू नहीं आया तो, तो आंसर फाइव हो जाएगा। अगर कॉमन वैल्यू नहीं आया तो, कॉमन वैल्यू नहीं आया then your answer will be, then your answer will be five, ठीक है। तो यहाँ पर तुम्हारा आंसर क्या होगा, x is two and three discrete values. B क्या कह रहा है, इसको जीरो से इक्वेट कर दो, इस एक्सप्रेशन को जीरो से इक्वेट करो। इसको जैसे ही जीरो से इक्वेट करोगे तो क्या आएगा, x equals to two three four. इसको जीरो से इक्वेट करो तो x equals to three four seven. इसको जीरो से इक्वेट करो x equals to three comma four. देखो लेस देन रहता, मान लो यहाँ पर सिर्फ लेस देन रहता ये, तब तो सीधे आंसर फाइव लिख देते, बट यहाँ पर क्या है, लेस देन इक्वल्स टू है। लेस देन तो नहीं हो सकता लेकिन इक्वल्स टू तो हो सकता है।
तो जैसे ही तुमने इसको जीरो से इक्वेट किया तो ये आया। अब देखो इन तीनों में कॉमन देखो, यहाँ दो ही एक्सप्रेशन था तो इन दोनों में कॉमन देखा, अगर थ्री टर्म्स हैं तो इन तीनों में कॉमन देखो, तो इन तीनों में common x equals to three and four दिख रहा है, यही तुम्हारा फाइनल आंसर होगा। तो या तो इस तरह से लिखो या एक्स बिलोंग्स टू सेट्स में लिख दो थ्री कॉमा फोर, ठीक है। एक दो और एग्जाम्पल्स देखो इस पे। मान लो मैंने यहाँ पर ऐसा लिखा, टेक नेक्स्ट क्वेश्चन से x square minus five x plus six raise to the power twenty and x square minus of twelve x, ठीक है, plus twenty plus thirty five to the power hundred, ऐसा कुछ दे दिए तुम्हें, ठीक है। तो जैसे ही तुम्हें दिखा इस ब्रैकेट पर पावर इवन है, इस ब्रैकेट पर पावर इवन है, ठीक है, तो शुरुआत कैसे करोगे? तो put this equals to zero, तो put x square minus of five x plus six this equals to zero, तो एक्स का वैल्यू क्या निकल के आया, two and three. Put this equals to zero, x square minus twelve x plus thirty five this equals to, x equals to क्या निकल के आया, सेवन एंड फाइव। तो क्या इन दोनों में कॉमन है कुछ? कुछ भी कॉमन नहीं आया, सीधे लिख दोगे answer x belongs to five, मतलब नो सॉल्यूशन। ऐसा कोई एक्स नहीं है जिसको हम यहाँ रखें तो वो लेस देन और इक्वल्स टू जीरो दे, ठीक है। वन मोर एग्जाम्पल, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिखा solve x plus one raise to the power twenty x minus one raise to the power twenty equals to zero, तो आंसर क्या आएगा? तो यहाँ पर क्या लिखोगे, put this equals to zero and this equals to zero, तो यहाँ आया x equals to minus one, यहाँ आया x equals to one. Again इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं आया, तो आंसर क्या हो जाएगा, एक्स बिलोंग्स टू फाइव, ठीक है। तो I hope ये टाइप तुम्हें समझ में आ गया होगा, प्रॉपर्टी फोर, ओके। अब अगला प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी फाइव, ठीक है, प्रॉपर्टी फाइव ये हाईली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब समझो जो मॉड का ये जान है, बैकबोन है, और इसको बार बार रिमाइंड रिवाइंड करके तब तक देखते रहना जब तक कि इसको अच्छे से समझ में ना आ जाए तुम्हें एकदम क्लैरिटी के साथ। तो ये प्रॉपर्टी फाइव जो है वो हाईली इम्पॉर्टेंट है और ये एक्चुअल में तुम्हारा मॉड का डेफिनेशन यहाँ पे इन्वॉल्व होता है और मैनिपुलेशन में काम देता है। अभी तक जो भी थे वो स्पेसिफिक सिनारियो में थे, अगर ऐसा रहा तो इस तरह को मैनिपुलेट कर दोगे। लेकिन अब यहाँ पर तुम्हें डेफिनेशन के हेल्प से, मतलब by the help of, by the help of making cases, by the help of making cases, ठीक है, यूजिंग, यूजिंग इट्स डेफिनेशन। तो डेफिनेशन क्या कहता है, मॉड ऑफ कुछ भी एफ ऑफ एक्स। तो अगर यहाँ से मॉड तुम ब्रेक करना चाहोगे तो, तो कैसे ब्रेक करोगे, तो लिखोगे this is f of x कब, whenever f of x is greater than or equals to zero, minus of f of x whenever f of x is smaller than zero. इस तरह से ब्रेक करोगे, ठीक है। तो by the help of making cases, तो इस पे तो पहले मैं पाँच छः एग्जाम्पल्स लूँगा और सबको एक एक लाइन एक एक वर्ड अच्छे से समझना है तुम्हें। तो ये डेफिनेशन तुम्हें याद है, तो चलो इसको समझने के लिए हम लोग एग्जाम्पल का हेल्प लेते हैं। तो तुमसे कहा सॉल्व फॉर एक्स, ठीक है, first one is mod of x minus one equals to two x plus three. Second one mod of two x minus one equals to five minus x, ठीक है। <coughs> Third one mod of x minus 1 plus mod of x minus 2 this equals to 5. Mod of x minus 1 plus mod of x minus 2 plus mod of x minus 3 greater than or equals to 6, ठीक है। <coughs> तो इस तरह के क्वेश्चन का शुरुआत कैसे करोगे, इस तरह के क्वेश्चन का शुरुआत कैसे करोगे, तो देखो अब first question, what you have given, you have given mod of x minus 1 this equals to 2x plus 3.
तो यहाँ रफ में तुम लोग, हालांकि आगे चल के ये स्टेप तुम दिमाग में ही कैलकुलेट करना, लिखने का ज़रूरत नहीं है, शुरुआत में मैं लिख लिख के बताऊंगा। तो mod of x minus one, तो ये क्या लिखा आएगा, एक्स माइनस वन कब, whenever x minus one greater than equals to zero. और मैंने डेफिनेशन में बताया था इक्वल टू साइन हम लोग यहाँ पर प्रेफर करते हैं। और ये आया minus of x minus one कब, when x is smaller than one. तो एट फर्स्ट स्टेप मॉड के अंदर जो भी टर्म्स हैं, ठीक है, उसको रफ में जीरो से इक्वेट करो और नंबर लाइन पे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो, सिर्फ मॉड के अंदर वाला पोर्शन। तो यहाँ पर आया माइनस इनफाइनाइट, यहाँ आया इनफाइनाइट, यहाँ आया वन, ठीक है। मतलब ये नंबर लाइन दो हिस्सों में बट गया, एक वन से छोटा एक वन से बड़ा। अब किसी बच्चे के दिमाग में ये थॉट आ रहा होगा जो क्यों ना हम स्क्वायरिंग कर दें, यहाँ सीधे लिख देते हैं this square और ये this square. तो ये गलत है बच्चे, ऐसा नहीं कर सकते हो तुम, क्योंकि स्क्वायरिंग होने के लिए मेक श्योर दोनों तरफ सेम साइन का एक्सप्रेशन होना चाहिए। ये नॉन नेगेटिव है तो इधर भी नॉन नेगेटिव होना चाहिए, लेकिन ये क्या हमेशा नॉन नेगेटिव होगा? नहीं, इसलिए हम यहाँ स्क्वायरिंग नहीं कर सकते हैं। मैंने बताया था तुम्हें तो जैसे अगर किसी ने लिखा यहाँ पर x square equals to y square, ठीक है, तो अगर ये इंडेक्स सेम है तो हम लोग बेस इक्वल कर देते हैं, ठीक है। तो स्क्वायरिंग के सिचुएशन में यहाँ पर अगर एक तरफ नेगेटिव है और एक तरफ पॉजिटिव है, ठीक है, तो इस, इस सिचुएशन में स्क्वायरिंग करना अलाउड नहीं है, स्क्वायरिंग करना अलाउड नहीं है। स्क्वायरिंग तुम तभी कर सकते हो जब दोनों तरफ सेम साइन हो, मतलब दोनों नॉन नेगेटिव हो या दोनों तुम्हारा नेगेटिव हो। एक तरफ नेगेटिव एक तरफ पॉजिटिव की सिचुएशन बन रही हो, स्क्वायरिंग अलाउड नहीं है। तो हम क्या बता रहे थे, हम तुम्हें ये बता रहे थे जो इस तरह के क्वेश्चन को क्रैक कैसे करेंगे। तो शुरुआत कैसे करोगे, तो यहाँ मॉड के अंदर जो भी है उसको जीरो से इक्वेट करो। क्रिटिकल पॉइंट्स आया वन, नंबर लाइन पे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे, कर लिया। अब <coughs> केसेज बनाना है तुम्हें। पहला फर्स्ट केस, अब तुम x smaller than one इस जोन में सॉल्यूशन ढूँढने जा रहे हो, जितने भी x one से छोटा है उसके लिए सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, ठीक है। फिर यहाँ लिखो सेकेंड केस, यहाँ तुमने लेस देन था, लेस देन वन के लिए सॉल्यूशन ढूंढना, यहाँ ग्रेटर देन वन और इक्वल टू साइन हम ग्रेटर देन के साथ ऑप्ट करते हैं तो यहाँ इक्वल टू लगा दो, मतलब हम इंटायर नंबर लाइन पे सॉल्यूशन ढूंढ ढूंढ रहे हैं। अब आओ when x smaller than one, तो अब वापस से यहाँ क्वेश्चन लिखो x minus one equals to two x plus three, लिख लिया। अब बताओ तुम इस डेफिनेशन के बेसिस पे अगर x smaller than one है तो ये मॉड हटेगा तो कौन सा साइन के साथ हटेगा, निगेटिव साइन के साथ। तो ये आया minus of x minus one, और हम पहले प्रीवियस वीडियो में बता रखे हैं जो this is not negative, actual में ये पॉजिटिव है क्योंकि x less than one है, तो ये निगेटिव और ये माइनस दोनों मिलके प्लस हो जाएगा। बट जब हम मॉड हटाएँगे तो इसको इस तरह से लिखते हैं minus of x minus one and this equals to two x plus three. Simplify करो तो ये minus x plus one equals to two x plus of three, तो ये क्या आ गया यहाँ पर three x equals to minus of two, x is minus two by three, यानी वन से इधर एक वैल्यू ऐसा मिल गया जिसको हम इसमें रखें तो left hand side equals to right hand side मिलेगा। मतलब जब कभी भी तुम केस बना के सॉल्व कर रहे हो तो डायरेक्ट अब यहाँ पे रुक मत जाना और आगे मत बढ़ जाना, यहाँ अब क्रॉस चेक करो। क्या क्रॉस चेक करो, x equals to minus two by three क्या इस इंटरवल को बिलोंग कर रहा है जो तुमने केसेस बनाने के लिए लिया है, क्योंकि तुम तो अभी अलाउड x minus infinite से वन ही ले रहे हो ना, ये वाला x पे ही तो सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, ठीक है। तो माइनस टू बाई थ्री इस इंटरवल में आ रहा है तो this value is acceptable, अगर नहीं आता तो this value is not acceptable, ठीक है, क्लियर है। अब आओ सेकेंड केस। सेकेंड केस क्या आया, x greater than equals to one. अभी इसको लिख के छोड़ दिया, फाइनल आंसर लिखते वक्त केस वन केस टू में जितने वैल्यूज, जितने एक्सेप्टेबल वैल्यूज होंगे उसको लिख देंगे, वही मेरा फाइनल आंसर होगा। तो सेकेंड केस में देखो वापस से मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा x minus one equals to two x plus three, x one से ज़्यादा है, x अगर greater than equals to one है तो ये मॉड हटा तो क्या साइन छोड़ जाएगा, X greater than equals to one में ये मॉड क्या साइन देगा, x minus वन ये देगा। This equals to two x plus of three. Simplify करें तो x minus of two x equals to three plus one, minus of x equals to four, x equals to minus four. अब आंख बंद करके answer minus two by three and minus four मत लिख देना। हमने क्या बोला, x का वैल्यू निकालने के बाद तुम्हें ये चेक करना है जो क्या ये वैल्यू इस वाले डोमेन में अवेलेबल है या नहीं है। नहीं है तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो is x equals to minus four belongs to one से इनफाइनाइट, वन से इनफाइनाइट में क्या माइनस फोर आएगा? नहीं आ रहा है। इसका मतलब this is not acceptable, this value is rejected. तो केस वन केस टू में कुल मिला के ऐसा कौन सा एक्स मिला जो फाइनली इसे सेटिस्फाई कर रहा है? सिर्फ ये। तो your final answer is x equals to minus two by three. This is your final answer. ठीक है, I hope ये समझ में आ गया। अभी और भी एग्जांपल्स लेंगे, ठीक है। यहाँ जिस बच्चे को डिफ़िकल्टी हो रही हो तो पेशेंस मत लूज करना, एक एक इलस्ट्रेशन को समझते जाओ। हम पहले ही बोल रखे हैं ये मॉड का हाईली कॉन्सेप्चुअल मैनिपुलेशन है, ठीक है। तो मैं काफ़ी बेसिक से जीरो लेवल से इसको प्रोसीड कर रहा हूँ। अब आ रहा है इसमें सेकंड पार्ट तुम्हारा। What is second part? Second question, your second question is mod of two x minus one equals to five minus x, यही था, ठीक है। तो तुम लोग इसको जो है अटेम्प्ट करो। तो सबसे पहले अब क्या करेंगे, रफ में two x minus one equals to क्या लिखेंगे, two x minus one whenever this greater than equals to zero, two x minus one greater than equals to zero, you will get x greater than equals to half. Two x minus one greater than equals to zero, you will get x greater than equals to half, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या आएगा, minus of two x minus one when x smaller than half, ठीक है। इसके बाद क्या बताए थे, मॉड के अंदर जो भी टर्म्स है जीरो से इक्वेट करो और नंबर लाइन पे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करो। तो मॉड के अंदर टू एक्स माइनस वन है तो इसको जीरो से इक्वेट किया तो एक्स का वैल्यू क्या निकल के आया, वन बाई टू, ठीक है।
तो अब केसेज बनाना स्टार्ट करो। तो केस कैसे बनाते हैं, तो इधर से बढ़ते हैं आगे। तो अब यहाँ पे एक ही क्रिटिकल पॉइंट है, अगर एक क्रिटिकल पॉइंट आया दो केस बनेगा, दो क्रिटिकल पॉइंट आया तीन केस बनता है। तो यहाँ पर एक क्रिटिकल पॉइंट आ रहा है, तो एक बार इसके लिए सॉल्यूशन ढूंढेंगे और एक बार इसके लिए। तो पहला केस जब तुमने x smaller than one by two लिया, ठीक है, और सेकंड केस जब तुमने x greater than equals to one by two लिया। और इसमें कोई दिक्कत नहीं, तुम चाहो तो इसको केस वन और तुम चाहो तो इसको केस टू लिख सकते हो, कोई इशू नहीं, ठीक है। <clears throat> तो अब देखो यहाँ x smaller than half है, तो हमने यहाँ पे लिखा question mod of two x minus one equals to five minus x. अब बताओ अगर x smaller than half है तो ये मॉड हटेगा तो कौन सा साइन छोड़ के हटेगा, मतलब minus of two x minus one ऐसा लिखेंगे। ये क्या आया, minus two x plus one equals to five minus x. This is minus two x plus of x equals to five minus one. So this is minus of x equals to plus four, x equals to minus four. अब सवाल उठता है क्या x equals to minus four acceptable है? तो इसको फाइनल, इसको सेलेक्ट करने से पहले क्या देखेंगे, देखेंगे क्या ये इस डोमेन में अवेलेबल है। तो माइनस इनफाइनाइट टू हाफ में ये अवेलेबल है, इसका मतलब ये वैल्यू एक्सेप्टेबल हो गया, ठीक है, यानी ये हमारे आंसर का पार्ट होगा। वापस से आओ, x greater than equals to half, तो हमने यहाँ पे लिखा इस केस में mod of two x minus one equals to five minus x. तो x half या उससे ज़्यादा है तो ये मॉड हटेगा तो plus of two x minus one. यानी क्वेश्चन सॉल्व करने में हम यहाँ केसेज इसलिए बना रहे हैं ताकि हमें ये पता चल सके जो मॉड जब हटाएंगे तो उसके पहले लिखेंगे क्या, प्लस या माइनस। अब आया यहाँ टू एक्स माइनस वन, तो ये एक्स इधर भेज दो, this equals to six, three x equals to six, x equals to two, x equals to two. क्या x equals to two half से इनफाइनाइट को बिलोंग कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है, मतलब ये वैल्यू भी एक्सेप्टेबल हो गया। इस केस में मेरा फाइनल आंसर क्या होगा, x equals to minus four and two.
या x belongs to minus four and two. Sets में लिखोगे तो यहाँ पर बिलोंग्स टू का साइन लगा देना, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो गया, फाइनल आंसर। मान लो दोनों केस में एक भी एक्सेप्टेबल वैल्यू नहीं मिलता तो आंसर फाइव हो जाता, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन, ठीक है, ये जहाँ एक से ज़्यादा मॉड इन्वॉल्व है वहाँ क्या करेंगे। That first step, सबसे पहले तो नंबर लाइन खींच लेना, जितने भी मॉड हैं जीरो से इक्वेट करो, क्रिटिकल पॉइंट वन एंड टू, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक बॉक्स बनाएंगे डेफिनेशन की मदद से, ठीक है। तो x equals to one and two, तो अब देखो यहाँ पर हमने रफ में लिखा, आगे चल के तुम ये स्टेप स्किप कर सकते हो जैसे ही एक बार ये तुम्हारे दिमाग में सेट हो गया तो। तो ये x minus one whenever x greater than equals to one, minus of x minus one whenever x smaller than one, mod of x minus two क्या देगा, x minus two whenever x greater than equals to two, minus of x minus two whenever x smaller than two, ठीक है। अब आओ यहाँ, अब हम इस वाले जोन में काम कर रहे हैं वन से छोटा, तो अब तुम लोग क्या करना, जैसे ही यहाँ पर वन एंड टू लिखा तो ये फर्स्ट रो है, ये सेकेंड रो है। फर्स्ट रो इस, इस वाले मॉड के लिए रिजर्व रखना, मतलब पहला row mod of x minus one का साइन रिप्रेजेंट करेगा और दूसरा रो ये, ये mod of x minus two का साइन रिप्रेजेंट करेगा। अब साइन बनाते हैं, तो अब तुम देखो यहाँ, अगर x one से छोटा है तो ये मॉड हटा तो कौन सा साइन दे रहा है, निगेटिव, यहाँ क्या लिखोगे, माइनस। तो x जब वन से छोटा है तो ऑब्वियसली टू से भी छोटा होगा, तो यहाँ भी माइनस। मतलब अब तुम चाहो तो ऐसे बोल सकते हो, अगर ये असेंडिंग ऑर्डर में है तो ये वाला ब्लॉक में मॉड हटाओगे माइनस देगा, बट इसके लिए ऑर्डर फिक्स होना चाहिए, ये वाला असेंडिंग जोन में रहना चाहिए और इसी के अकॉर्डिंग इधर मॉड जाना चाहिए। तो तुम डायरेक्ट बोल सकते हो अगर x one से छोटा है तो ये मॉड हटा तो माइनस साइन, यहाँ से भी मॉड हटाएंगे तो माइनस साइन। अब आओ इस वाले ब्लॉक में वन से टू में, वन से टू का मतलब क्या हुआ, x one से ज़्यादा और टू से कम, इस ब्लॉक का मतलब ये है।
एक्स वन से ज़्यादा टू से कम, तो एक्स वन से ज़्यादा तो ये प्लस देगा, लेकिन टू से कम है तो ये क्या देगा, माइनस। और यहाँ टू से ज़्यादा है तो दोनों क्या देगा, प्लस। मतलब इसका ऑर्डर इस तरह से बॉक्स का रहेगा, जो ये वाला ऑल निगेटिव, फिर एक पॉजिटिव, बाकी निगेटिव, इसके आगे सारे पॉजिटिव। मान लो अगर तीन क्रिटिकल पॉइंट रहते, एक दो तीन, तो क्या करो, यहाँ इस तरह से तीन लाइन खींच दो, यहाँ ऐसे तीन लाइन खींच दिया, ये फर्स्ट रो, ये सेकेंड रो, ये थर्ड रो। यहाँ पर भी असेंडिंग ऑर्डर में ही क्रिटिकल पॉइंट अरेंज करना है, असेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ देखा वन तो यहाँ लिखोगे मॉड एक्स माइनस वन, यहाँ रहता माइनस वन तो यहाँ लिखता मॉड एक्स प्लस वन। समझ रहे हो? तो अगर मैंने यहाँ पर वन लिखा है तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग यहाँ mod of x minus one, ये टू है तो सेकेंड रो आ जाएगा मॉड एक्स माइनस टू के लिए, ये थ्री है तो ये आ जाएगा मॉड एक्स माइनस थ्री के लिए। तो अगर ये असेंडिंग ऑर्डर में है और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग तुमने मॉड लिखा है तो इस बात की गारंटी है ये वाला ब्लॉक सारा का सारा निगेटिव देगा। अब वन से टू में एक पॉजिटिव, बाकी दोनों निगेटिव, इससे इसमें दो पॉजिटिव एक निगेटिव, इसके आगे सारे पॉजिटिव। इस तरह से हम लोग बॉक्स बनाएंगे, ठीक है। फिलहाल तो यहाँ दो ही क्रिटिकल पॉइंट है, और ये हम अपने मन से साइन नहीं रख रहे हैं, ये डेफिनेशन के अकॉर्डिंग साइन रख रहे हैं, समझ रहे हो? ओके, तो I hope sign कैसे बनाते हैं क्लियर हो गया। अब जैसे ही फर्स्ट स्टेप में तुमने बॉक्स बना दिया साइन का, तो सेकेंड स्टेप में केसेस लिखना स्टार्ट कर दो। सेकेंड स्टेप में मेक केसेस। तो मान लो मैंने यहाँ पर अब केसेज बनाना स्टार्ट किया, तो पहला case, first case, first case में हमने x smaller than one लिया। अब वो second case, when x greater than 1 is smaller than 2, ठीक है। Then third case, when x is greater than or equals to 2, that is 2 to infinite. X greater than 1, question लिखा मैंने, mod of x minus 1 plus mod of x minus 2, this equals to 5. अब x 1 से छोटा है तो ये मॉड हटेगा तो कौन सा साइन देगा, माइनस एंड माइनस, यानी यहां से मॉड हटा तो माइनस दिया, यहां से मॉड हटा तो ये भी माइनस दिया। This equals to कितना, 5।
तो अब ये क्या आ गया, माइनस ऑफ टू एक्स, ये क्या आया प्लस ऑफ टू, ये plus one, this equals to five, ठीक है। तो minus of two x this equals to three, x equals to minus of three by two, ये माइनस टू ऑफ एक्स और सॉरी यहाँ कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, एक्स माइनस टू है, यहाँ टू एक्स प्लस थ्री आ गया, plus one and plus two, तो दिस इक्वल्स टू टू। तो एक्स इक्वल्स टू कितना आया यहाँ पे, तो x equals to minus one आया, ठीक है। तो x equals to minus one आया, इसका मतलब क्या है, जो क्या माइनस वन एक्सेप्टेबल है, तो बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि ये इस डोमेन में अवेलेबल है, क्योंकि तुम सॉल्यूशन वन से छोटा के लिए सर्च कर रहे थे, तो ये एक्सेप्टेबल है, इसको हमने रख लिया अपने पास एक्सेप्टेबल। अब आया तुम्हारे पास वन से बड़ा दो से छोटा, ठीक है, वन से बड़ा दो से छोटा, तो वापस से मैंने लिखा mod of x minus one plus mod of x minus two this equals to five. One से ज़्यादा दो से छोटा में ये मॉड हटेगा तो कौन सा साइन देगा, प्लस, ये मॉड हटा तो कौन सा साइन देगा, माइनस। सिंप्लीफाई करो तो ये देखो ये आ गया, एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, minus one plus two, one equals to five, यानी ये अब्सर्ड रिजल्ट है, नॉट पॉसिबल, यानी सेकेंड केस में नो सॉल्यूशन, कुछ भी नहीं मिला, ऐसा कोई एक्स नहीं मिला। अब और थर्ड केस, केस थ्री क्या लेंगे, टू से बड़ा, तो थर्ड केस ऐसा लिख दिया मैंने, ठीक है। फिर क्वेश्चन लिखा, अब ग्रेटर देन टू में ये मॉड हटा तो प्लस साइन, ये मॉड हटा प्लस साइन, क्योंकि इस केस में ये भी प्लस और ये भी प्लस, ठीक है, ये प्लस ये प्लस, सिंप्लीफाई किया, एक्स फोर आया। अब फाइनल आंसर लिखने से पहले हम देखेंगे क्या x equals to four acceptable है या नहीं। एक्स इक्वल्स टू फोर बिल्कुल एक्सेप्टेबल है क्योंकि ये टू से इनफाइनाइट को बिलोंग कर रहा है। तो मेरा फाइनल आंसर क्या होगा, केस वन में माइनस वन मिला था, केस टू में कुछ नहीं मिला, केस थ्री में फोर मिला, तो ये मेरा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। अब तुम लोग वीडियो पॉज करके डी अटेम्प्ट करो, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, ओके।
तो I hope तुमने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। अब देखो यहाँ, तो अब अपना सॉल्यूशन यहाँ से मैच कराओ जिसने अभी अटेम्प्ट किया है। सबसे पहले अब क्या करोगे, इन सबको जीरो से इक्वेट किया तुमने। Critical point are one two three, critical points are one two three. इसको नंबर लाइन पे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग मैंने साइन बना लिया, ठीक है। तो ये वन टू थ्री है तो यहाँ क्या आएगा, all negative plus minus minus plus plus minus then plus plus plus. अब ये और ये अगर इंटरचेंज करोगे तो ये गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए हमने बोला है जो बॉक्स के थ्रू अगर जाना है तो असेंडिंग ऑर्डर क्रिएट करना है। और ये हमने कैसे लिखा है तो डेफिनेशन की हेल्प से, जैसे मान लो तुम्हें mod x minus three break करना है तो क्या लिखते हो, plus of x minus three कब, जब x greater than equals to three, minus of x minus three कब, when x smaller than three, ठीक है। तो थ्री से ज़्यादा पर मॉड जो है वो प्लस देगा, थ्री से कम पे जहाँ जहाँ थ्री से स्मॉलर है जितने भी टुकड़ों में बांटो ये मॉड माइनस ही देने वाला है। ये मॉड थ्री के आगे ही प्लस देगा, ये मॉड टू के आगे ही प्लस देगा, ये मॉड वन के आगे ही प्लस देगा, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से साइन बनाएंगे, ये मॉड वन के आगे आगे प्लस देगा, वन के पीछे माइनस देगा। तो अब आप फर्स्ट केस अपना सॉल्यूशन मैच करो। अब यहाँ से एक्स वन से छोटा है, मॉड हटा, ऑल नेगेटिव, सिंप्लीफाई किया, x equals to zero, zero minus infinite से वन में आ रहा है, सो एक्सेप्टेबल। सेकेंड वन से टू लिया, वन से टू में पहला पॉजिटिव बाकी दोनों निगेटिव, सिंप्लीफाई किया, x माइनस टू आया, लेकिन x equals to minus two one से टू वाले डोमेन में बिलोंग नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये रिजेक्टेड है, ये रिजेक्ट हो गया। तीसरा केस लिया मैंने टू से थ्री, यानी टू से ज़्यादा थ्री से कम, ज़्यादा मतलब इसलिए इक्वल टू लेफ्ट हैंड पे लगा रहे हैं यहाँ। तो अब हम डायरेक्टली लिख रहे हैं, तो ये मॉड हटा तो प्लस, ये मॉड हटा प्लस, लेकिन ये मॉड हटेगा तो माइनस। सिंप्लीफाई किया, x इक्वल्स टू सिक्स आया, लेकिन क्या x equal to six two and three को बिलोंग कर रहा है? नहीं कर रहा है, इसलिए ये क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया, ठीक है। अब अगर दो क्रिटिकल पॉइंट है तो तीन केसेस, तीन क्रिटिकल पॉइंट है तो चार केसेस, दस क्रिटिकल पॉइंट है ग्यारह केसेज, लेकिन उस इतना लंबा नहीं पूछेगा ग्यारह केसेज पंद्रह केसेज, एट मैक्स तीन, बहुत हुआ चार, चार से ज़्यादा केसेस बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। ऐसा कोई क्वेश्चन जेई नहीं पूछेगा जहाँ पे तुम्हारा दस पंद्रह मिनट एक ही क्वेश्चन में बर्बाद हो जाए।
ठीक है, अभी तो जस्ट हम इसको सीख रहे हैं और, और जैसे ही ये सारे स्टेप्स तुम्हारे दिमाग में सेट हो जाएंगे तो तुम उसमें बहुत सारा चीज़ें दिमाग में ही कैलकुलेट कर लोगे, सीधे केसेज बना के तुम चालू हो जाओगे। ठीक है, अब फोर्थ केसेज क्या बचा, three to infinite. Three to infinite में मैच कराओ, all positive, x equals to four, तो तुम्हारा फाइनल आंसर कितना आया, जीरो से फोर। ठीक है, अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे इक्वल्स टू पे, इक्वल टू के साथ। अब हम इसी में इनइक्वलिटी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जब एक से ज़्यादा मॉड है और वहाँ इनइक्वलिटी लगा हुआ है। ठीक है, एक से ज़्यादा मॉड है और इनइक्वलिटी लगा हुआ है, तो उसको अब कैसे करेक्ट करेंगे। ठीक है, तो अब क्वेश्चन है mod of x minus one plus mod of x minus two plus of mod of x minus three greater than equals to six. तो करीब करीब नाइन्टी परसेंट स्टेप्स कॉमन है, सेम है। ठीक है, तो चलो इसको भी देख लो तुम लोग। तो शुरुआत कैसे करेंगे, तो फर्स्ट स्टेप वही सेम लॉजिक, जल्दी से हमने बनाया यहाँ box which is one two three. तुरंत हमने यहाँ इस तरह से लाइन खींचा, थ्री लाइंस यहाँ जनरेट किया, माइनस माइनस माइनस, यहाँ मॉड एक्स माइनस वन लिखा, यहाँ मॉड एक्स माइनस टू लिखा, यहाँ मॉड एक्स माइनस थ्री लिखा। ये नंबर लाइन है तुम्हारा, पहला वाला नंबर लाइन है। तो वन के से स्मॉलर माइनस वन के आगे आगे मॉड सारा प्लस देगा, टू से पीछे माइनस, टू के आगे आगे प्लस। ठीक है, mod of x minus three है, थ्री के आगे आगे प्लस, इसके पीछे माइनस, तो minus minus plus minus minus इस ऑर्डर में चलेगा। अब तुरंत हमने केसेज बनाया, तो पहला case when x lies between minus infinite to one, फिर क्या लिखा मैंने, mod of x minus one plus mod of x minus two plus mod of x minus three, this greater than और इक्वल्स टू सिक्स। ठीक है, ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर, तो फर्स्ट केस लिया मैंने माइनस इनफाइनाइट टू वन, फिर ये क्वेश्चन लिखा। अब यहाँ देखो ये मॉड हटेगा तो क्या देगा, माइनस, ये मॉड हटा माइनस, ये मॉड हटा माइनस, सिंप्लीफाई किया, x less than equals to zero आया। तो इसको सॉल्व करने पर जो तुम्हारा x लेस देन और इक्वल्स टू जीरो हुआ, ठीक है, तो इसको आई टू ट्रीट करो तो ये क्या आ जाएगा, I one intersection I two, यानी जो तुमने डोमेन लिया है वो और जो तुम्हारा सॉल्व करने पर आया, इन दोनों का common I one intersection I two. तो एक था माइनस वन से स्मॉलर देन, दूसरा था जीरो से स्मॉलर, इन दोनों में कॉमन क्या आया, ये वाला पोर्शन कॉमन आया, तो minus infinite to zero case one का एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन आया। अब ऑफ सेकेंड केस बोल रहा है x lies between one to two, x one से बड़ा दो से छोटा, सिंप्लीफाई करो, क्वेश्चन लिखा मैंने। अब तुम इसमें सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, तो ये मॉड हटा तो प्लस, बाकी दोनों माइनस, सिंप्लीफाई किया, x का इंटरवल ये आया, दोनों में कॉमन सॉल्यूशन लो। ये जो तुम ले रहे हो ये खुद में एक इंटरवल है, इसलिए मैंने इसको इस केस के लिए I one माना, जो तुम्हारा सॉल्यूशन आया आई टू माना, दोनों में इंटरसेक्शन लिया, कुछ भी कॉमन नहीं आया, तो फाइव हो गया नो सॉल्यूशन। सेकेंड केस में नो सॉल्यूशन। अब आओ थर्ड केस, थर्ड केस क्या लोगे, टू से थ्री, तो टू से थ्री में देखो क्वेश्चन लिखा मैंने, अब ये मॉड हटा प्लस, ये मॉड हटा प्लस, लेकिन ये मॉड हटा तो माइनस, ठीक है, तो ये क्या आ गया, two x minus three minus x plus three, ये और ये कैंसिल हो गया, आया कितना, एक्स ग्रेटर देन और इक्वल्स टू सिक्स। देखो तुमने लिया था एक्स टू से थ्री, इस केस पर आंसर आ रहा है सिक्स टू इनफाइनाइट, मतलब I one intersection I two में कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है। I one intersection I two is five, मतलब केस थ्री भी नो सॉल्यूशन दिया। अब आप fourth case, x minus one plus x minus two plus of x minus three, मतलब हम अब इस वाले थ्री टू इनफाइनाइट ये वाला जोन हम डील करने जा रहे हैं। थ्री टू इनफाइनाइट में मॉड हटा तो सारे प्लस साइन देंगे, तो यहाँ ये भी plus, plus x minus two plus x minus three greater than और इक्वल्स टू सिक्स। इसको केस फोर के लिए ये I one है, सॉल्व किया, three x minus of six Three x greater than और equals to twelve, x greater than और इक्वल्स टू फोर, ये आई टू आया। I one intersection I two निकालो, दोनों में कॉमन। एक आया तुम्हारा थ्री से इनफाइनाइट, एक है थ्री से इनफाइनाइट I one, और आई टू कितना आया फोर से इनफाइनाइट। दोनों में कॉमन सॉल्यूशन लो, तो दोनों में कॉमन सॉल्यूशन लिया तो कॉमन सॉल्यूशन कितना आ रहा है फोर टू इनफाइनाइट, यानी ये मेरा एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन मिला। तो फाइनल आंसर लिखने का तरीका, ऑल एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन के बीच का यूनियन। फाइनल आंसर अप्लाई, जब भी केसेज बनाते हैं यूनियन साइन अप्लाई करो between acceptable intervals, acceptable intervals. तो केस वन में क्या मिला था, माइनस इनफाइनाइट टू जीरो, तो फाइनल आंसर होगा minus infinite to zero union four to infinite. और यहाँ पे नोट करने वाली क्या बात है, जब भी केसेज बनाते हैं, जब भी केसेस बनाओ then apply union between acceptable intervals, ठीक है, ओके। तो इसको ट्रांसलेट करके लिख लेना खुद से। तो I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलो अभी एक दो और एग्जांपल्स देखो इस पे। ये ट्रिकी क्वेश्चन है, यहाँ पर सेवेंटी परसेंट बच्चे गड़बड़ करते हैं। Two by x minus four greater than one, ठीक है, and next simplify the expression, simplify the expression nine minus of six a plus a square Plus nine plus six a when a smaller than minus three, ठीक है। तो अब आओ इस क्वेश्चन को देखो। तो देखो अभी हम लोग यहाँ पर एक आगे प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, mod of x y x by y को mod x by mod y लिख सकते हैं, ठीक है। तुम चाहो तो direct mod f x greater than k वाला भी प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। You can proceed with this smaller than minus one union this greater than minus one, इससे भी आगे बढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं अब बता रहा हूँ तुम इससे भी बढ़ सकते हो या इस प्रॉपर्टी से भी बढ़ सकते हो, जो अभी आगे हम डिटेल से इसके बारे में बात करेंगे। तो mod of two by x minus four greater than one, इसे हम mod two by mod of x minus four लिख सकते हैं। तब ये क्या आ गया, two by mod of x minus four. तो mod of x minus four यहाँ पर नॉन नेगेटिव है, मतलब जीरो नहीं होना चाहिए सिर्फ। तो अगर x not equals to zero है तो mod of x minus four always greater than zero होगा। तो अगर स्ट्रिक्टली पॉजिटिव है तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन make sure x should not equals to four, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, तो तुम्हारे पास क्या आया, two greater than mod of x minus four, so mod of x minus four is smaller than 2, so x minus 4 lies between minus 2 to plus 2 according to previous property, so x lies between 2 to 6, तो your answer is 2 to 6। तो मैक्सिमम बच्चे कैजुअल मोड में यही आंसर लिख देते हैं, बट ये गड़बड़ हो गया ना, क्यों? क्योंकि तुम क्रॉस मल्टीप्लाई तभी कर पाए थे जब तुम x not equals to four किया था यहाँ पे, और 4 इस इंटरवल में आ रहा है, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा तुम्हें जो x belongs to 2 to 4 except 4, 4 को छोड़ करके। अगर तुमने ऐसा नहीं लिखा तो आंसर गड़बड़ हो जाएगा, मतलब तुम्हारा फाइनल आंसर हो जाएगा 2 से 4 यूनियन 4 टू 6, मतलब एक्स फोर नहीं लिख सक लिख सकते हो। तुम खुद सोचो ना, अगर तुम एक्स इक्वल्स टू फोर लिया, अगर तुम ये लिखता जो x belongs to two two six, तो टू टू सिक्स में एक्स इक्वल्स टू फोर भी आएगा, और फोर जब तुम मास्टर इक्वेशन में रखोगे तो डिनोमिनेटर ही जीरो हो जाएगा। इसका मतलब कोई ऐसा वैल्यू जो तुम्हारे सॉल्यूशन सेट में आ गया और उसकी वजह से क्वेश्चन ही अनडिफाइंड हो जा रहा है, डिनोमिनेटर ही जीरो हो रहा है, तो उस वैल्यू को रिजेक्ट कर देना है, आंसर में इंक्लूड नहीं करना है। इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। मैक्सिमम बच्चे कैजुअली सीधे टू टू सिक्स लिख के छोड़ देते हैं, ये गड़बड़ करते हैं। अब एफ देखो, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अटेम्प्ट करो। यहाँ पर भी बोला है सिंप्लीफाई करने के लिए, तो सिंप्लीफाई this expression, तो एक्सप्रेशन को मैंने कैपिटल ही लिखा और ध्यान से देखो इसे, तो ये a square minus six a plus nine दिख रहा है। इसको ध्यान से देखो तो ये a square plus six a plus nine दिख रहा है। इसे हम क्या लिख सकते हैं? This can be written as a minus three whole square. इसे क्या लिख सकते हैं? A plus three whole square. अब यहाँ मैक्सिमम बच्चे गड़बड़ करते हैं, यहाँ सीधे लिख देंगे a minus three a plus three और आंसर लिख देंगे टू ए। ये ऐसा लिखा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। इन फ्यूचर मैनुपुलेशन में ध्यान रखना, स्क्वायर रूट से अगर तुमको भी बाहर किए तो मॉड के साथ तुम बाहर आओगे। अंडर रूट ऑफ कुछ भी स्क्वायर is mod of कुछ भी। Under root of x square बाहर आएगा तो mod x, under root of a minus three square बाहर आएगा तो मॉड के साथ बाहर आएगा। तो यहाँ अब तुम लिखोगे this is nothing but mod of a minus three, this is nothing but mod of a plus three. ये एक्सप्रेशन इसके बराबर आया। अब कह रहा है बिना मॉड का आंसर बताओ उस केस में अगर मैंने अलाउ किया if a smaller than minus three, तो तुम्हें मालूम है here critical point is minus three and three for a, ठीक है। तो ये आया minus minus plus minus plus plus, this is for mod a plus three, this row for mod a minus three. And what you have given, you have given when a is smaller than minus three, कह रहा है इस केस का सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन बताओ। तो इस केस में तुमने लिखा mod of a plus three plus of mod a minus three, ये मॉड हटा तो माइनस, दूसरा मॉड हटा वो भी माइनस, तो ये क्या आया minus a minus three minus a plus three, so this is minus of two a. देखो फाइनल आंसर टू ए आएगा।
ये तुम्हारा करेक्ट आंसर है। ठीक है बच्चे, तो I hope तुम्हें यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ओके, अब आओ इसी में next some important results related with, मतलब you can say property 6। Property 6 में कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ हैं मॉडुलस ऑपरेशंस के, जिसको तुम्हें मेमोराइज करना है, रटना है। ठीक है, लेकिन पहले उससे ज़रूरी है समझना। ये प्रॉपर्टी क्या कर रहा है वो देख लो। करा for all real numbers x and y and natural number n and natural number n, mod of x greater than or equals to 0, mod of y greater than equals to 0, that means mod of this greater than or equals to 0, mod of कुछ भी, this is non-negative. अब mod of minus x लिखे तो mod तो इस माइनस को प्लस बना देगा, mod of x, mod x, अब बाहर में एक और mod लगा दिया तो mod of mod of mod of mod of mod x। एक बार जब ये नॉन निगेटिव बन गया तो इसके आगे तो 50 मॉड लगा दो, ये इफेक्टिवली मॉड एक्स के बराबर ही होगा। ठीक है, तो एक बार मॉड लग गया तब तो ये मॉड, ये मॉड, ये मॉड सारे यूजलेस हैं, ये इफेक्टिवली मॉड ऑफ एक्स ही है। क्लियर? ठीक है, थर्ड पॉइंट देखो अब यहाँ क्या कह रहा है, mod of x into y, this is mod x into mod y, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। मतलब modulus is distributive over product, mod is distributive over product. ठीक है, तो ये दो या उससे ज़्यादा रिजल्ट के लिए भी वैलिड है। In general mod of alpha into beta into gamma into delta लिखा है, तो we can write this mod alpha mod beta mod of gamma mod of delta. या मान लो कहीं ऐसा लिखा है mod of x minus one, mod of x minus two, mod of x minus three, तो ज़रूरत पड़ने पर we can write mod x minus one into mod x minus two into mod of x minus three. ये स्टेप परफेक्टली ओके है। ठीक है, Now next property is mod x to the power n. N कोई नेचुरल नंबर है तो इसे mod x to the power n लिख सकते हैं। This implies mod of x cube है तो we can write mod x का cube. X to the power four है, we can write mod of x to the power four. इसके पीछे का लॉजिक काफ़ी सिंपल है। Left hand side is x raised to the power n. X raised to the power n means x into x into x. How many times? N times. According to this property, you can distribute mod. So mod x into mod x into mod x. How many times? N times. So this is mod x raised to the power n. ठीक है, तो यूजिंग दिस लॉजिक तुम इसको प्रूफ कर सकते हो। Mod is also distributive over division. Means you can write mod x upon mod y, makes your denominator should not equals to 0. Makes your denominator should not equals to 0. ठीक है, तुम ये प्रॉपर्टी तभी अप्लाई कर सकते हो जब denominator should not equals to 0. ठीक है, तो अब देखो यहाँ अगर कहीं पे लिखा है mod of x minus one by mod of x minus two, जरूरत पड़ने पर हम mod x minus one upon mod x minus two लिख सकते हैं। ठीक है, now come to next property, mod of x raise to the power two n. तो अगर जो पहले से ही स्ट्रिक्टली पॉजिटिव है वहाँ तो मॉड लगाओ ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कहने का मतलब है एक्स स्क्वायर, तो x square is same as mod of x square, same as mod of x square, इन सब का मतलब सेम है। तो अगर कहीं x square minus five x plus five mod x plus six equals to zero लिखा है तो तुम अगले स्टेप में इस एक्स स्क्वायर को mod x square minus five mod x plus six लिख सकते हो। ठीक है, I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब इसके बाद तुम लोग वीडियो को पॉज करोगे और इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे। ठीक है, now solve for x, mod of x plus 2 minus of x divided by x is smaller than 2, mod of x square plus 4x plus 3 plus 2x plus of 5 equals to 0, Mod of x square minus three x minus of four equals to nine minus mod of x square minus one, ठीक है। तो इसको अटेम्प्ट करो। तो देखो अटेम्प्ट करने के बाद पहले का आंसर तुम्हारा minus infinite to zero union one to infinite ये आना चाहिए। दूसरे का answer minus four minus one minus one minus root three, ये तीन वैल्यू जा रहा होगा और इसमें दो वैल्यू जा रहा होगा माइनस टू एंड टू, ठीक है। जिन बच्चों का आंसर नहीं आया है वो अपना सॉल्यूशन अब यहाँ से मैच कराओ, ठीक है। तो देखो <clears throat> जिस बच्चे का ये आंसर्स नहीं आया है तो अपना सॉल्यूशन तुम यहाँ से मैच कराओ, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, mod of x plus two minus of x upon x smaller than two. यहाँ मॉड एक ही जगह लगा हुआ है, इसका मतलब एक ही क्रिटिकल पॉइंट है। इसको जीरो से इक्वेट करो, critical point is minus two. इसका मतलब दो केस ही बनेगा, एक लाइन खींचा और ये क्या यहाँ पर क्या लिख दिया, mod of x plus two. इसका मतलब क्या हुआ, तो माइनस टू के इधर नेगेटिव और इधर पॉजिटिव, ठीक है। तो first case when x is smaller than minus of two, तो when x is smaller than minus of two तो क्वेश्चन लिखो यहाँ, mod of x plus two minus of x upon x. तो यहाँ पे क्या आएगा, minus of x plus two minus of x upon x. Simplify करो तो minus x minus x minus of two x minus two upon x, ठीक है। सिंप्लीफाई अगर करते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, अब देखो तुम यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है, मतलब अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करना मना है। क्रॉस मल्टीप्लाई तुम तभी कर सकते हो जब वो स्ट्रिक्टली पॉजिटिव या स्ट्रिक्टली निगेटिव हो, ठीक है। बट ठीक है, मतलब ऐसे भी जब तक स्ट्रिक्टली पॉजिटिव या स्ट्रिक्टली निगेटिव ना हो तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अवॉइड करना चाहिए। तो ये टू इधर भेज दो, तो minus two x minus two upon x minus two less than zero. यहाँ से क्या निकल के आया, Minus of four x minus two upon x less than zero, so four x plus two upon x greater than zero. Now critical points are minus half and zero. तो ये क्या आया, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। अब मेरा यहाँ I one क्या था, ये आई टू क्या है, ये I one intersection I two लो। ये बोल रहा है तुमको यहाँ पर x should be smaller than minus two, तो आई टू बोल रहा है माइनस हाफ के इधर और ये जीरो के इधर, और I one क्या बोल रहा है माइनस टू के इधर, दोनों मिलके क्या बोला minus infinite to minus two. तो यहाँ पर तुम्हारा फर्स्ट केस में acceptable answer minus infinite to minus two, ठीक है, ऐसा कुछ आना चाहिए, ठीक है, ओके। अब इसके बाद देखो यहाँ पर, अ, सेकेंड केस, केस टू, ठीक है। तो सेकेंड केस क्या कह रहा है, when x greater than और इक्वल्स टू टू, तो when x greater than और इक्वल्स टू टू, तो ये मॉड हटेगा तो क्या आएगा, x plus two minus of x upon x less than two, तो mod of x plus two minus of x upon x minus two less than zero, ये और ये कैंसिल हो गया, तो ये क्या हो गया, two minus of two x upon x smaller than zero, two x minus two upon x greater than zero, so here critical points is zero and one. So what we need, we need positive, so minus infinite to 0 and 1 to infinite, and in, uh, second case this is I1 and this one is I2. Now take common, the common is here 2 to infinite. This is I1 and this is I2. I1 intersection I2 gives you I1 intersection I2 gives you 2 to infinite. ठीक है, तो यहाँ मिला 2 टू इनफाइनाइट और यहाँ मिला minus infinite to minus two. तो फाइनल आंसर आप क्या लिखोगे, तो final answer X belongs to minus infinite to minus two. जब भी केसेज बनते हैं तो एक्सेप्टेबल आंसर्स के बीच में यूनियन आता है और ये आ जाएगा टू टू इनफाइनाइट, ठीक है। <coughs> तो ठीक है, तो ये आ रहा है। तो I think, अच्छा एक मिनट, ऊपर में मैंने गलती से दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिख दिया था यहाँ पर, हाँ शायद, क्योंकि आंसर तो यहाँ पर ये आ रहा है तुम्हारा। एंड I hope मैंने कैलकुलेशन मिस्टेक कहीं नहीं किया है, एक बार चेक कर लो। Minus two x minus two upon x, नहीं मेरे हिसाब से तो नहीं लग रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो तुम्हारा ये आंसर आना चाहिए फिर, x belongs to, x belongs to minus infinite to minus two union two to infinite. अब वो यहाँ पे सेकंड पार्ट, बी पार्ट, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखो अब यहाँ क्या कह रहा है, mod of x square plus four x plus three plus two x plus five equals to zero, ठीक है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको मैंने यहाँ फैक्टराइज कर लिया, तो ये x प्लस थ्री और x प्लस वन आया इसका फैक्टर, और यहाँ आया टू एक्स प्लस फाइव। अब तुम्हें ये प्रॉपर्टी मालूम है, mod of x into y को हम mod x into mod y लिख सकते हैं। तो using this property we can write mod of x plus three into mod of x plus one plus two x plus five this equals to zero. अब मॉड को हटाने के लिए अब यहाँ केसेज बनाना पड़ेगा। तो यहाँ क्या है तुम्हारे पास, this is minus three, this is minus one, ठीक है। तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग यहाँ पर साइन अगर बनाओ तुम, ठीक है, तो ये माइनस थ्री, ये माइनस वन, तो ये रो किसके लिए आएगा, mod of x plus three के लिए, ये रो किसके लिए आएगा, mod of x plus one के लिए, minus minus plus minus plus plus, ठीक है। तो first case, total three cases होंगे, x smaller than minus three. Second case क्या होगा, x lies between minus three to minus one, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पर अब mod x smaller than minus three है तो mod of x plus three into mod of x plus one plus two x plus five this equals to zero है। तो x smaller than minus three है तो ये मॉड हटा तो निगेटिव साइन देगा, ये मॉड हटा तो निगेटिव साइन देगा, माइनस माइनस क्या गया यहाँ पे प्लस, ठीक है। सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आया यहाँ x plus three x plus one two x plus five this equals to zero. तो ये क्या होगा x square plus x plus three x plus three plus two x plus five. तो ये क्या होगा x square plus six x plus eight, ठीक है। तो क्या ये फैक्टराइज हो रहा है? हाँ हो रहा है। तो I think यहाँ पे दो फैक्टर निकल के आ रहे हैं, एक फोर एंड टू का कॉम्बिनेशन, तो minus four and minus two. अब देखो यहाँ एक्स का दो वैल्यू है, तो ये एक्सेप्टेबल है और ये यहाँ पे रिजेक्टेड हो गया। रिजेक्टेड क्यों हुआ? क्योंकि माइनस टू जो है वो माइनस इनफाइनाइट से माइनस थ्री इस डोमेन को बिलोंग नहीं कर रहा था। केस वन में मुझे एक ही सॉल्यूशन मिला, that is x equals to minus four. अब अब सेकेंड केस, सेकेंड केस में वापस से क्वेश्चन लिखा, x plus three x plus one plus two x plus five this equals to zero, and यहाँ इक्वल टू किसी एक जगह पे लगाओ, लेफ्ट हैंड पे प्रेफर करते हैं, लेफ्ट हैंड पे लगाओ, ठीक है। तो अब देखो यहाँ, तो ये मॉड हटेगा तो ये प्लस देगा, लेकिन ये तो माइनस देगा, तो this gives you plus of x plus three, this gives you minus of x plus one, तो ये finally minus of x plus three into x plus one plus two x plus five equals to zero, ये हो जाएगा। सिंप्लीफाई करो इसे, तो ये क्या आएगा minus of x square plus four x plus three plus two x plus five this equals to zero. तो ये क्या आया minus of x square minus four x minus three plus two x plus five this equals to zero. So this is minus x square minus of two x plus two equals to zero. So x square plus two x minus of two equals to zero. अब देखो ये तो फैक्टराइज हो नहीं रहा है, but d greater than zero है तो रियल रूट्स तो होगा।
रियल रूट्स होगा और फैक्टराइज नहीं हो रहा तो फॉर्मूला लगा देना ना, क्लास टेंथ में पढ़ रखा है, minus b plus minus root d by two a. तो minus b plus minus b square minus four a c, four a c upon two a. This is twelve, twelve is two root three, तो minus two plus minus two root three upon two. X you have minus one plus minus root three, so there is two values of x, one is root 3 minus 1 and another is minus 1 minus of root 3. तो इसका मतलब क्या हुआ, minus root three minus one इस इंटरवल को बिलोंग नहीं कर रहा है, minus three to minus one को, इसलिए ये वैल्यू रिजेक्टेड हो गया। ये वैल्यू क्या हो गया, रिजेक्टेड, और ये एक्सेप्टेबल हो गया। समझ रहे हो, क्लियर है यहाँ तक? ओके। अब इसके बाद क्या आ रहा है तुम्हारे पास, थर्ड केस, ठीक है, केस थ्री। तो थर्ड केस में क्या है तुम्हारे पास, mod of whenever x greater than or equals to minus 1, whenever x greater than equals to minus 1, तो x greater than equals to minus 1 है यहाँ पे, तो mod of x plus 3 into mod of x plus 1 plus 2x plus 5 equals to 0। तब यहाँ ये भी प्लस ये भी प्लस, तो ये फाइनली देखो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, ये एग्जैक्टली कॉन्साइड कर जाएगा केस वन जैसा। तो ये आया x plus three, ये आया x plus one, two x plus five, simplify करो तो ये एक्स स्क्वायर प्लस ऑफ कितना आया six x plus eight, x equals to कितना minus four and minus two, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर, तो यहाँ पर x आया minus four minus two, but domain क्या है तुम्हारा वन से माइनस वन से ज़्यादा, इसका मतलब ये वैल्यू भी रिजेक्ट हो गया, ये भी रिजेक्ट हो गया। तो यहाँ फाइनल आंसर ये दो सॉल्यूशन ही आएगा, एक माइनस फोर आ रहा है और एक minus one minus root three आ रहा है, ठीक है।
Minus one minus root three आ रहा है। अच्छा ये वाला माइनस मैंने यहाँ एक बार और लिख दिया सेट, चलो ठीक है एनीवे। तो यहाँ पर फाइनल आंसर करेक्ट कर लो तुम लोग, minus four and minus one minus root three, ये दो वैल्यू आ रहा है, सिर्फ ये दोनों आएगा। तो इसका ये आंसर है minus four and minus one minus root three, ठीक है। और ऐसे भी तुम देखो ना, माइनस वन यहाँ रख के देखो सेटिस्फाई कर रहा है, तो सेटिस्फाई बिल्कुल नहीं कर रहा है, ठीक है। माइनस वन तो इसका सॉल्यूशन है ही नहीं, तो minus four and minus one minus root three ये फाइनल आंसर होगा। अब और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन, थर्ड वन, तीसरा क्या है, <coughs> mod of x square minus three x minus four equals to nine minus mod of x square minus one. तो इसको फैक्टराइज करो, ये क्या है यहाँ पर x minus four and x plus one, और यहाँ पे कितना आया mod of x minus one and x plus one. अब अभी केसेज बनाने से पहले एक बार थोड़ा इसको रीअरेंज कर लो, इनको लेफ्ट हैंड साइड भेजो, और यहाँ तुम लिख सकते हो mod of x minus four into mod of x plus one plus of mod x minus one into mod of x plus one, this equals to nine. अब यहाँ से mod of x plus one common ले लो, तुम्हारे पास आया mod of x minus four plus mod of x minus one, ठीक है। अब यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट्स बनाना स्टार्ट करो, तो this is mod x plus one mod of x minus one plus mod of x minus four, this equals to nine. तो नंबर लाइन खींचा, यहाँ पे कितना आया माइनस वन, यहाँ कितना आया वन, यहाँ कितना आया फोर, ठीक है। तो नंबर लाइन ड्रॉ कर लिया तुम लोगों ने, ठीक है। अब आओ यहाँ पर, तो जैसे ही नंबर लाइन ड्रॉ किया तो अब तुरंत बॉक्स बना यहाँ पर, तो minus one, this is one, this is four, तो यहाँ से इस तरह से तीन लाइन खींचा, ठीक है। ये क्या आ गया mod of x plus one, ये आया मॉड एक्स माइनस वन, ये आया मॉड एक्स माइनस फोर, ये माइनस, ये plus, plus, plus minus, plus, plus, plus. अब देखो यहाँ चार केसेस बनाने पड़ेंगे तुम्हें। First case, whenever x is smaller than minus one, Second case whenever x lies between minus 1 to plus 1. Third case when x lies between 1 to 4. Fourth case when x greater than or equals to 4. तो when x is smaller than minus 1, तो वापस से यहाँ पे क्वेश्चन लिखा mod of x plus 1 mod of x minus 1 plus mod of x minus 4 this equals to 9। तो ये क्या आया, minus of x plus 1, यह आया minus of x minus 1 minus of x minus 4 this equals to 9। Minus common ले लो तो x प्लस 1 और यहाँ x minus 1 plus x minus 4, तो this gives you x plus 1 two x minus of 5। Simplify करो तो ये क्या आया, two x square minus of five x plus two x minus five minus nine equals to zero. ठीक है, तो ये क्या आया, two x square minus of three x minus of I think fourteen. ठीक है, तो क्या ये फैक्टराइज होगा, तो two x square minus seven x plus four x minus of fourteen, x common ले लो, टू एक्स माइनस सेवन, यहाँ से टू एक्स कॉमन ले लो। ठीक है, यहाँ से एक्स कॉमन ले लो तो ये two x two x minus seven आ रहा है, यहाँ से तुम, आ, टू कॉमन ले लो, सॉरी यहाँ से तुम टू कॉमन ले लो तो तुम्हारे पास क्या बचा, टू एक्स माइनस सेवन, तो ये एक्स प्लस टू, ये two x minus of seven, x का दो वैल्यू आया minus two and seven by two. But अब तुम खुद समझ चुके होगे जो x smaller than minus one है तो ये वैल्यू रिजेक्ट हो गया, ये एक्सेप्टेबल है। ठीक है, सिमिलरली Do yourself for case two, case three, case four, और उसमें जो एक्सेप्टेबल वैल्यूज आया तो देखो final answer minus two and two ऐसा कुछ आ रहा होगा। तो बाकी केसेज जब खुद से अटेम्प्ट करो, क्योंकि ऑलरेडी हम ओवर एक्सप्लेन कर चुके हैं केसेज बनाना, ठीक है। तो ये इसका सेकंड वीडियो था। अब इसके बाद एक और वीडियो अपलोड होगा मॉड का, थर्ड एंड लास्ट वीडियो, ठीक है। तो फिलहाल आप आज आप लोग जो है आ, इस वीडियो को अच्छे से एक एक पॉइंट अच्छे से समझोगे, ठीक है। समझने के बाद मैं यहाँ कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ एज ए होमवर्क, इसको तुम लोग अटेम्प्ट कर लेना, ठीक है। तो ठीक है, तुम लोग एज ए होमवर्क इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे, ठीक है, और सॉल्व करके सॉल्यूशन भेजोगे, ठीक है। तो ये तुम्हारा मॉड का सेकेंड वीडियो था, मॉडुलस इक्वेशन का, जिसे तुम अच्छे से समझोगे। ये पार्ट थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है और अगला भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इसका थर्ड वीडियो आने वाला है। तो थर्ड वीडियो अच्छे से समझ में तभी आएगा जब तुम्हारा first and second video mod का क्लैरिटी के साथ एक एक पॉइंट क्लियर रहे, ठीक है। ओके।